हेलो बच्चों, मेरा नाम Pawan Kumar Gupta, team physics CLC Sikar. शुरुआत करते हैं हमारी फिजिक्स GURUNEETi का एट्थ पार्ट, जिसमें हम बात करने वाले हैं हमारे हीट के सेकंड सेक्शन थर्मोडायनेमिक्स, जिसमें फर्स्ट लॉ और सेकंड लॉ की हम बात करेंगे। तो शुरुआत करते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर 36 से। 35 तक हमने फर्स्ट पार्ट में डिस्कस किए थे और अब 36 से हमारा सेकंड पार्ट शुरू हो रहा है। तो 36 क्वेश्चन में बोला है कि किसी एडियाबैटिक प्रोसेस में गैस का प्रेशर जो है उसकी टेम्परेचर की पावर क्यूब पे डिपेंड कर रहा है। ठीक है, pressure of gas is found to be proportional to temperature of cube, power of temperature. तो pressure proportional to temperature to the power 3। तो ये बोल रहे हैं सीपी बाई सीवी का रेशियो बताओ। तो देखो, uh, हमारे पास जो स्टैंडर्ड फॉर्म होता है, uh, P V to the power gamma equals to constant, ये होता है। लेकिन यहाँ तो हमें रिलेशन प्रेशर और टेम्परेचर का दिया हुआ है, तो या तो हम इसको कन्वर्ट कर लें, है ना। तो मैं इसको क्या करता हूँ, टेम्परेचर लिखता हूँ P V upon N R. भाई गैस इक्वेशन से मैं टेम्परेचर को P V by N R लिख सकता हूँ ना, तो याद आएगा 3। तो इसका मतलब P proportional to P, P cube V cube, मतलब P square V cube is constant, मतलब मैं बोल सकता हूं पी वी की power three by two is constant. अब देखो, एक तो हमारे पास स्टैंडर्ड इक्वेशन होती है, एक हमारे पास ये इक्वेशन है। इन दोनों इक्वेशन को अगर मैं कंपेयर करूं तो इन दोनों इक्वेशन को कंपेयर करके मैं बोल सकता हूं गामा की वैल्यू क्या आएगी, थ्री बाई टू। इसमें कोई कंफ्यूजन? तो बिल्कुल आपको, आपको जो रिलेशन गिवन है उसको पी और वी के फॉर्म में कन्वर्ट कर लो और स्टैंडर्ड इक्वेशन से कंपेयर कर लो। या तो एक तरीका ये है, या फिर आप डायरेक्ट भी इसी इक्वेशन को पी और टी के फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हो। कैसे? इसी को अगर मैं यहाँ पे रिप्लेस कर देता तो मैं इसको क्या लिखता, N R T by V, है ना, सॉरी uh, इसको मैं ऐसे लिखूंगा, हाँ मैं इसके दो फॉर्म लिख देता हूँ। तो V to the power constant, तो इसका एक फॉर्म जो आएगा वो क्या आएगा मेरे पास, टी वी की power gamma minus one is constant. ये तो टेम्परेचर वॉल्यूम में आ गया। इसी का एक और फॉर्म इस तरह से हो सकता है कि मैं प्रेशर को एज it is रखता हूं, वॉल्यूम को मैं रख देता हूं P N R T by P, ये वॉल्यूम का रिप्लेसमेंट गामा, तो ये मेरे पास इक्वेशन आ जाएगी P one minus gamma T की पावर गामा कांस्टेंट, तो ये इससे आ जाएगा मेरे पास। ठीक है, तो इस तरह से रिप्लेसमेंट करके आप दो दूसरे फॉर्म भी इसके बना सकते हो। कोई कंफ्यूजन इसमें? तो बेसिक तरीका तो फिर ये है, ये स्टैंडर्ड इक्वेशन उसी फॉर्म में कन्वर्ट कर लो। ओके बेटा, आगे बढ़ते हैं हमारे 37 क्वेश्चन पे।
थर्टी सेवन में क्वेश्चन में बोल रहे हैं कि किसी गैस का एक, अ, प्रेशर इनिशियली पी और वी है और आप इसको पहले आइसोथर्मल से वी से टू we तक लेके जाते हो, है ना। तो मैंने पहले इसका वॉल्यूम था उसको वी से टू we किया, किस तरीके से, आइसोथर्मल। तो हमें पता है आइसोथर्मल प्रोसेस में प्रेशर जो होता है वो आधा हो जाता है, मतलब वॉल्यूम अगर डबल करोगे तो प्रेशर आधा हो जाएगा, है ना। तो इसका पीवी ग्राफ कुछ इस तरह से बनेगा। फिर दूसरी बार ये बोल रहे हैं कि इसको एडियाबैटिक प्रोसेस के थ्रू हमने वॉल्यूम को और बढ़ाया, है ना, टू we से फिर सिक्सटीन टाइम्स कर दिया। तो देखना इसमें अगर आप वॉल्यूम और बढ़ाओगे, सिक्सटीन टाइम्स ऑफ वॉल्यूम करोगे, तो हमें ये पता है कि जब भी टेम्परेचर, अ, सॉरी, जब भी हम एडियाबैटिक प्रोसेस में वॉल्यूम बढ़ाते हैं तो प्रेशर बहुत तेजी से कम होता है। इसका मतलब प्रेशर पी बाई टू तो पहले हो चुका था, अब तो पी बाई टू से भी कम होगा ना। प्रेशर पी बाई टू तो पहले ही हो चुका था, अब तो पी बाई टू से भी क्या होगा, कम होगा। तो ये ए, बी और सी, तो हमें पता है कि प्रेशर पी बाई टू से भी कम होगा। अब एक बार ऑप्शन देखते हैं, पहले सॉल्व मत करो, पहले ऑप्शन क्रॉस चेक करो। तो देखो ये तो सिक्सटी फोर पी, ये तो ओरिजिनल से भी ज्यादा है जो कि गलत है। थर्टी टू पी ये भी गलत है, ये भी गलत है। अब जब तीन ऑप्शन गलत हो ही गए और हम कंफर्म है कि तीन ऑप्शन तो गलत है, तो फिर चौथा ऑप्शन सही तो हुआ ना, मतलब जो बचा हुआ ऑप्शन है वो सही हो गया, है ना। तो यहाँ फिर सॉल्व करने की जरूरत नहीं, यहाँ पे अपना टाइम बचाओ एग्जाम में, क्योंकि हमें सॉल्व करके किसी को दिखाना थोड़ा ना है। हमें अगर कंफर्म है कि तीन ऑप्शन जो है वो कंफर्म गलत है, हमें पता है, तो फिर बचा हुआ फोर्थ ऑप्शन सही ही है। ये क्वेश्चन करने का तरीका होता है। कई बार एग्जाम में आपको सही ऑप्शन तक जाने के लिए पूरा प्रोसेस फॉलो करना पड़ता है, ठीक है, लेकिन आपको गलत ऑप्शन पहचानना अगर इजी लग रहा है तो फिर मैं कह रहा हूं तीन गलत ऑप्शन आइडेंटिफाई कर लो और सही ऑप्शन जो बचेगा वही है फिर तो, बस नन ऑफ दिस नहीं होना चाहिए जो बचा हुआ ऑप्शन है वो, है ना। तो हम यहाँ नन ऑफ दिस भी नहीं है, तो इसका मतलब P by sixty four confirm अपना सही आंसर है। तो अपना एग्जाम के लिए तो ये हो गया क्वेश्चन। एग्जाम में तो आपको इसी अप्रोच के साथ बिना कोई कैलकुलेशन में टाइम वेस्ट किए इसको टिक करना है। अब बाकी इसका जो पूरा मेथड है मैं लिख देता हूँ। ए से बी कौन सी प्रोसेस है, आइसोथर्मल, तो P B V B equals to P A V A, है ना। ये कितना हो जाएगा, पी बी वी का हमने वॉल्यूम कितना कर दिया, टू we कर दिया ना, पी और वी, तो पी बी कितना हो जाएगा, पी बाई टू आ गया। फिर उसके बाद हमारा बी से सी जो प्रोसेस है वो कौन सी, आइसोथर्मल, ये एडियाबैटिक प्रोसेस। एडियाबैटिक प्रोसेस में क्या होता है, पी वी बी की power gamma equals to P C V C की पावर गामा। तो पी सी क्या हो जाएगा, P B V B by V C gamma. P B कितना है, P by two, V B कितना है, टू we, ये कितना है, सिक्सटीन we, और गामा, गामा कौन सी केस दे रखी है, मोनोएटॉमिक। मोनोएटॉमिक का गामा क्या होता है, one plus two by F, यानी कि one plus two by three, यानी कि फाइव बाई थ्री। तो ये हो जाएगा मेरे पास तो P by two one by two की पावर थ्री, ये एट बचेगा ना, divide by power five by three. तो सॉल्व करेंगे तो आएगा पी बाई सिक्सटी फोर। तो आपका आंसर कितना हो जाएगा बेटा, पी बाई सिक्सटी फोर, ये आपका आंसर बन गया, और जो कि एक्चुअली हमने पहले ही टिक कर दिया था। तो ये तो इसका ग्राफिकल मेथड जिससे आपका आंसर डायरेक्ट टिक हो रहा है, और वो उसका थ्योरेटिकल मेथड जिससे आप आसानी से इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। ओके बच्चों, तो ये हमारा एक और क्वेश्चन यहाँ कंप्लीट हुआ। I hope आपने दोनों तरीके अच्छे समझे। नोट करें बेटा इसको। फिर आता है 38 क्वेश्चन। 38 क्वेश्चन में आपको यहाँ पे एक साइक्लिक प्रोसेस गिवन है, है ना, और ए से सी तक हम इसको साइक्लिक नहीं, एक्चुअली ये एक ए से सी तक गैस को ले जाया गया दो अलग अलग तरीकों से। पहला रास्ता तो क्या है ए से सी, और दूसरा क्या है ए से सी डायरेक्ट और दूसरा ए टू बी और बी टू सी है। तो ये बोलते हैं कि ए बी प्रोसेस में आपने 400 जूल हीट सप्लाई की और बी सी प्रोसेस में आपने 100 जूल हीट सप्लाई की, तो ए सी प्रोसेस में कितनी हीट सप्लाई होगी। देखो सबसे पहले इसको ए बी प्रोसेस को सॉल्व करते हैं। ए बी प्रोसेस में क्या चीज कांस्टेंट है, वॉल्यूम कांस्टेंट है ना। तो जो सारी की सारी ए से बी प्रोसेस में जो हीट आपने दी वो वॉल्यूम कांस्टेंट का मतलब क्या हो जाएगा, वर्क डन तो हो जाएगा जीरो। अब जैसे ही वर्क डन जीरो हुआ, इसका मतलब ए से बी में आपने जो यहाँ पर एनर्जी सप्लाई की वो सारी की सारी किसमें जाएगी, है ना, ये जाएगी 400 जूल आपने सप्लाई किया और ये जीरो जूल वर्क आ जाएगा ए बी का। तो इसका मतलब ए से बी में इंटरनल में कितना चेंज आया, 400 जूल का। फिर दूसरा आपने बीसी प्रोसेस में 100 जूल एनर्जी सप्लाई की। एक बार समझते हैं बीसी प्रोसेस। बीसी प्रोसेस में क्या चीज कांस्टेंट है, प्रेशर। देखो हॉरिजॉन्टल लाइन है ना, प्रेशर कांस्टेंट है इस लाइन पे, तो ये हो जाएगा प्रेशर कांस्टेंट। प्रेशर कांस्टेंट का मतलब क्या हुआ कि आपका जो एनर्जी है वो जाएगी अपने पास। अब इसमें देखो वर्क डन निकाल लेते हैं पहले तो अपन बी से सी का, पी डेल्टा वी से निकलेगा, है ना। प्रेशर कितना दिया हुआ है, six ten to the power four, और वॉल्यूम कितना हुआ, टू से बढ़ के फोर हुआ, तो four minus two into ten to the power minus three, तो ये कितना आएगा आपके पास, six to twelve ten to the power one, यानी कि वन ट्वेंटी। तो वन ट्वेंटी जूल जो है वो यहाँ वर्क हुआ अपने पास, है ना। तो वन ट्वेंटी जूल आपने वर्क किया बी से सी प्रोसेस में, तो इसका मतलब हमने हीट तो सप्लाई केवल सौ जूल की ना। तो अब यहाँ पे देखते हैं बी से सी में जो इंटरनल एनर्जी है। देखो हमने 100 जूल हीट सप्लाई की बी से सी में, है ना, और वर्क डन हमने किया, गैस ने किया मतलब 120, तो 100 जूल इधर सप्लाई हुआ, डेल्टा यू बी से सी, और ये कितना है 120। इसका मतलब डेल्टा यू बी से सी में क्या है, माइनस ट्वेंटी जूल। इसका मतलब ए से बी में 400 जूल एनर्जी में इंक्रीमेंट हुआ और उसके बाद 20 जूल कम भी हो गया। तो इसका मतलब डेल्टा यू जो ए बी सी का नेट हुआ वो कितना हुआ, ए से B plus delta U B से सी। तो ये कितना आया था टोटल 400, और फिर ये कितना आया माइनस ट्वेंटी, तो टोटल कितना वर्क आया 380 जूल। अब ये बोल रहे हैं कि दूसरी प्रोसेस आप डायरेक्ट अगर ए से सी काम में लेते हो तो उसमें टोटल कितनी हीट एब्जॉर्ब होगी। तो सबसे पहले मैं ए से सी का वर्क निकालता हूं, है ना। ए से सी का वर्क कैसे निकालेंगे हम, W जो आएगा ए से सी प्रोसेस का वर्क, वो वर्क कैसे आएगा, ये आ जाएगा इस ट्रेपेजियम का एरिया, ये वाला एरिया, ये वर्क हो जाएगा ना। तो हाफ इंटू बेस, बेस क्या है four minus two ten to the power minus three, height, height कितना हो जाएगा ये वा, नहीं हाफ बेस और पैरेलल साइड का सम, मतलब ये ट्रेपेजियम है तो इसकी साइड एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, हाफ इंटू पैरेलल साइड का सम और पैरेलल साइड के बीच का डिस्टेंस। तो इसकी दो पैरेलल साइड कौन कौन सी, एक तो ये वाली और एक ये वाली, और डिस्टेंस ये वाला है वो मैंने ऑलरेडी लिख दिया। पैरेलल साइड कौन कौन सी, two plus six ten to the power four. तो ये कितना आएगा आपके पास, ये खत्म, सिक्स ट्वेल्व वन ट्वेंटी। तो इसको सॉल्व करने से जो आपका वर्क आएगा वो आएगा 80 जूल। अब देखो ए से सी का डायरेक्ट वर्क हमें पता है, हमें पूछा है ए से सी में कितनी हीट देनी पड़ेगी, तो डेल्टा यू ए से C plus work done A to C. अब देखो ए से सी का वर्क चाहे किसी प्रोसेस के थ्रू करो, इंटरनल एनर्जी का जो चेंज होता है ना उसमें प्रोसेस डिपेंडेंसी नहीं होती। मतलब चाहे आप A to B to C आओ या ए से सी डायरेक्ट आओ, इंटरनल एनर्जी का चेंज फिक्स है, और वो कितना होना चाहिए, वो होना चाहिए 380, जो कि वहां से सॉल्व करने पर आ रहा है। फिर वर्क डन कितना आ रहा है, वर्क डन आ रहा है 80 जूल, ठीक है। तो इसका मतलब ये कितना आएगा, ये आएगा आपके पास 460 जूल, है ना। तो अपना आंसर हो गया इसका 460 जूल, 38 का आंसर फोर्थ। ओके बेटा, इसमें कोई कंफ्यूजन है ना, तो ये नोट करें एक बार इसको। तो इसमें आपको बेसिक कंसेप्ट क्या काम में लेना है, पहले ए से बी और सी के प्रोसेस दोनों को अलग अलग सॉल्व करके आप इंटरनल एनर्जी का चेंज निकाल लें, जो कि मैंने यहाँ सॉल्व किया हुआ है, है ना। पहले आपने क्या किया, ए बी प्रोसेस को सॉल्व किया, है ना, फिर आपने बी सी प्रोसेस को अलग से सॉल्व किया, ठीक है। फिर उसके बाद आपने बीसी की हीट निकाल ली अलग से, है ना। फिर आपने टोटल इंटरनल का चेंज निकाला और फिर उसके बाद वर्क डन ए से बी का निकाला और उसके बाद ए से सी की हीट निकाल ली, है ना। तो इस तरह से आप जब सॉल्व करेंगे आपको ये इजीली सॉल्व हो जाएगा। थोड़ा कैलकुलेटिव क्वेश्चन जरूर है, बट ये टफ नहीं है, कैलकुलेटिव जरूर है, है ना। तो ये NEET का आया हुआ क्वेश्चन है 2015 में। कोई कंफ्यूजन इसमें? आगे बढ़ते हैं हमारे 38 क्वेश्चन के बाद 39 पे। एक बार इसे नोट कर लें बेटा। 39 में आपको बोला है कि एक टेम्परेचर कौन, नॉर्मल टेम्परेचर प्रेशर पे एक 4 ग्राम गैस जो है वो twenty four, 22.4 litre volume occupy करती। ध्यान रखना बेटा, एनटीपी पे, एनटीपी पे volume of 1 mole gas, volume of 1 mole gas कितना होता है? ये होता है 22.4 लीटर। ये एनटीपी पे एक गैस का, एक मोल गैस का वॉल्यूम होता है। अब यहाँ पे इसका है ना 4 ग्राम गैस जो है वो 22.4 लीटर पे है, है ना। 4 ग्राम का वॉल्यूम कितना है? 22.4 लीटर। इसका मतलब ये कितना है? इसका मतलब ये है एक मोल गैस। ये हुआ ना इसका मतलब, एक मोल गैस का मतलब ये हुआ कि मोलर मास जो है वो गैस का कितना है? 4 ग्राम है, है ना। इसका मतलब इस गैस का मोलर मास कितना है? 4 ग्राम। अब कई बार ये फील आता है कि मोलर मास 4 ग्राम तो हीलियम के लिए होता है, तो क्या हम इसको हीलियम मान के सॉल्व कर ले? नहीं, उन्होंने यहाँ डेटा अगर दिया है ना तो इसका मतलब वो हीलियम के बजाय किसी और गैस से करवा रहे होंगे, तो आप डायरेक्ट हीलियम लेके नहीं चल सकते, है ना। तो एक बार तो जितनी इन्फॉर्मेशन शुरुआत में दी उससे सॉल्व कर लिया। सीवी की वैल्यू आपको दे रखी है, सीवी कितना दे रखा है इन्होंने? 5, है ना, जूल पर केल्विन पर मोल। और ये बोल रहे हैं कि कॉमन टेम्परेचर पर जो नॉर्मल टेम्परेचर प्रेशर होता है उस पर speed of sound two nine fifty two है। तो स्पीड ऑफ साउंड 952, इसका मतलब we sound कितना फॉर्मूला होता है? Gamma R T by M, ठीक है। और इसका मतलब यहां से टेम्परेचर अगर आप सॉरी यहां से अगर आप गामा कैलकुलेट करो तो क्या आएगा? V S square M upon R T. V S कितना है? 952 का स्क्वायर, मोलर मास कितना है? 4 ग्राम, आर 25/3, टेम्परेचर 273। इसको जब सॉल्व करेंगे हम, अब ये पार्ट इसमें क्वेश्चन में कैलकुलेटिव है, इस पार्ट को जब आप सॉल्व करोगे तो आपका गामा कितना आएगा? गामा आएगा 1.6 अप्रोक्स, है ना। तो अप्रोक्स गामा 1.6 आ रहा है। अब हमें ये पता है कि सीपी बाई सीवी कितना होता है, सीपी बाई सीवी होता है गामा, है ना, तो सीपी कितना हो जाएगा गामा टाइम्स ऑफ सीवी, और सीवी आपको 5 दिया हुआ है तो इसका मतलब ये हो जाएगा 1.6 इंटू पाँच, ये हो जाएगा टोटल 8। तो इसका मतलब आपका आंसर कौन सा हो जाएगा इसका, थर्ड ऑप्शन। ओके बेटा, तो ये बिल्कुल बेसिक कैलकुलेशन जो है इस क्वेश्चन में है थर्टी नाइन में, है ना। पर यहाँ पे बस मिस्टेक ये होती है कि जैसे 4 ग्राम आपको मास दिया जाता है तो 4 ग्राम मास का मतलब हम ये समझ जाते हैं कि ये जो गैस है वो हीलियम हो सकती है, और हम डायरेक्ट हीलियम का गामा यूज कर लेते हैं फाइव बाई थ्री वाला, तो उससे फिर थोड़ा ऑप्शन ज्यादा का आएगा, तो फिर वो ऑप्शन भी आसपास के दिए हुए हैं ना, तो आपको यहाँ पे थोड़ी सी कैलकुलेशन एग्जैक्ट करनी पड़ेगी। ओके बच्चों, तो 39 के बाद हम आगे बढ़ते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर 40 पे। चलो 40 क्वेश्चन पढ़ते हैं। 40 में आपको बोला है कि किसी गैस को आइसोथर्मली कंप्रेस करके उसके आधे वॉल्यूम तक हम लेके आए हैं, फिर उसी गैस को सेपरेट कंटेनर में एडियाबैटिक प्रोसेस के थ्रू वॉल्यूम को आधा किया जाता है, है ना, ठीक है। तो अब आपको बताना है कि किसमें ज्यादा वर्क आपको करना पड़ेगा। देखो समझना इस चीज को, है ना। अगर हम आइसोथर्मल प्रोसेस में वॉल्यूम को आधा करते हैं, है ना, तो प्रेशर क्या होगा, डबल होगा। भाई हमें पता है वॉल्यूम आधा होगा तो प्रेशर कंफर्म है कि डबल हो जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद जब हम यहां पर एडियाबैटिक प्रोसेस के थ्रू करेंगे तो देखो जो बी ग्राफ है ना, वो बी ग्राफ एडियाबैटिक प्रोसेस का है और ए ग्राफ आइसोथर्मल का है। कारण क्या है, बी ग्राफ ऊपर क्यों गया, क्योंकि आइसोथर्मल प्रोसेस का जो स्लोप होता है उससे ज्यादा स्लोप ग्राफ का, पीवी ग्राफ का किसमें आता है, एडियाबैटिक में। हमें पता है कि स्लोप जो होगा एडियाबैटिक में वो होता है gamma times of slope of isothermal, ठीक है। तो इसका मतलब, और गामा कभी एक से कम होता नहीं है, इसका अंदर स्लोप एडियाबैटिक का कंफर्म ज्यादा होता है। इसका अंदर एडियाबैटिक का स्लोप अगर ज्यादा है तो पक्की बात है जो गैस एडियाबैटिक प्रोसेस के थ्रू कंप्रेस हो रही है उसमें हमें ज्यादा वर्क करना पड़ेगा। इसका मतलब gas compressing the gas through adiabatic process will require more work to be done. तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा, इसमें कोई कंफ्यूजन है ना। और बाकी ऑप्शन तो गलत है, ये बोल रहे हैं कि gas, uh, compressing the gas isothermally और adiabatically will require same amount, same amount of work, गलत है। पीवी ग्राफ के एरिया अलग अलग आएगा, सेम अमाउंट वर्क तो गलत हो जाएगा, है ना, तो ये गलत हो गया।
Which of the case, कि कोई सा भी केस हो, चाहे कंप्रेशन थ्रू आइसोथर्मल या adiabatic, require more work will depend on atomicity. देखो एटोमिसिटी पे डिपेंड नहीं करता, मतलब ठीक है गामा की वैल्यू तो अफेक्ट होती है उससे, बट गामा रहेगा एक से ज्यादा, मतलब चाहे कोई सी भी गैस हो, मोनोएटॉमिक या डायटोमिक या ट्राइटोमिक जो भी है, सब में एडियाबैटिक का स्लोप आइसोथर्मल से ज्यादा आएगा, चाहे गैस की एटोमिसिटी कुछ भी हो, इसलिए ये भी फैक्टर यहाँ काम नहीं करेगा। हालाँकि स्लोप कितना आएगा वो गामा पे डिपेंड करेगा, बट रहेगा फिर भी आइसोथर्मल से तो ज्यादा, है ना। और compression the gas isothermal will require more work, ये वही गलत हो गया तो, है ना, मोर वर्क किसमें आएगा, एडियाबैटिक में। तो आपका फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका करेक्ट हो जाएगा। इसमें कोई कंफ्यूजन तो एक बार नोट करें बेटा, थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, ग्राफ के हेल्प से आप आसानी से कर सकते हो। ये मैंने कौन सा ग्राफ बनाया इसका, पीवी ग्राफ, ठीक है। तो हमें ये ध्यान रखना है कि पीवी ग्राफ में एडियाबैटिक ग्राफ जब बनता है उसका स्लोप हमेशा ज्यादा होता है। ओके बेटा, नोट करें इसे। 40 के बाद हम आगे बढ़ते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर 41 पे। 41 में देखिए आपको एक प्रोसेस गिवन है, P V की पावर 3 कांस्टेंट, इसमें आपको मोलर हीट कैपेसिटी बतानी है। तो देखो P V की power 3 equals to constant given है। अब ध्यान रखो ये कौन सी प्रोसेस है, पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस। पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस में x क्या होता है, ये स्टैंडर्ड इक्वेशन क्या होती है, P V to the power x। इन दोनों इक्वेशन को अगर मैं कंपेयर करता हूं तो मैं लिखूंगा x की वैल्यू क्या आ रही है, 3। अब हमारे पास जो C का फॉर्मूला होता है वो होता है C V plus R upon one minus X. C V होता है F by two R plus R upon one minus X. चलो वैल्यू पुट करते हैं, कौन सी केस है, मोनोएटॉमिक। मोनोएटॉमिक का मतलब एफ की वैल्यू 3, तो three by two R one minus of two, X की वैल्यू, सॉरी एक्स की वैल्यू 3 है ना, तो ये कितना हो जाएगा three by two R plus of R minus two, तो ये हो जाएगा three by two R minus R by two बराबर आर। तो मेरा आंसर हो गया इसका आर, थर्ड ऑप्शन हो गया इसका, है ना। तो देखो इजीली क्वेश्चन बन रहा है, आपको बस अपनी जो स्टैंडर्ड इक्वेशन है पॉलीट्रॉपिक की उससे कंपेयर करना है और कंपेयर करके बस यहाँ पे वैल्यू पुट करनी है। और ये फॉर्मूला आपको याद रखना है, किसी भी जनरल प्रोसेस, कोई भी प्रोसेस हो, सबके लिए स्पेसिफिक हीट का एक ही फॉर्मूला होता है, है ना, मोलर स्पेसिफिक हीट निकालने का वो फॉर्मूला होता है C बराबर C V plus R upon one minus X. अब आपको जो भी रिलेशन दिया जाए उसमें वॉल्यूम की जो पावर होती है इस स्टैंडर्ड फॉर्मेट में जो होता है, है ना, ये स्टैंडर्ड फॉर्मेट है इक्वेशन का। तो इस तरह से पी और वी को अरेंज करो, जो वी की जो पावर होगी that is called X. Okay बेटा, तो ये आपका एक और 41 क्वेश्चन कंप्लीट होता है। आगे बढ़ते हैं हमारे 42 क्वेश्चन पे। 42 क्वेश्चन में आपको कुछ प्रोसेस दिखाए गए हैं और आपको इन प्रोसेस में बताना है कि किस तरह का प्रोसेस यहाँ पे है। देखो फर्स्ट प्रोसेस में देखना, फर्स्ट प्रोसेस में हम वॉल्यूम कांस्टेंट रख के प्रेशर को कम कर रहे हैं। वॉल्यूम कांस्टेंट रख के प्रेशर कम करना मतलब क्या हो गया, आइसोकोरिक प्रोसेस, है ना। तो प्रोसेस वन तो हो जाएगा आइसोकोरिक, है ना, इस तरह से। फिर दूसरे प्रोसेस में देखो आपने, अब देखो दो प्रोसेस है, सेकंड और थर्ड। सेकंड थर्ड दोनों को एक साथ देखते हैं। सेकंड और थर्ड में हमें ये देखना है कि ज्यादा स्लोप किसका आ रहा है। देखो एक तो स्लोप ये आ रहा है, है ना, एक जो प्रोसेस है मेरी ये वाली है। अब देखो ज्यादा स्लोप किसमें, इसका जो सेकंड प्रोसेस जो मैंने पर्पल कलर से बनाई है उसका स्लोप ज्यादा है। इसका मतलब स्लोप हमेशा एडियाबेटिक का ज्यादा होता है। आइसोथर्मल एडियाबेटिक में कंपेयर करना हो तो आइसोथर्मल के मुकाबले एडियाबेटिक का स्लोप ज्यादा होता है। अब इस यहाँ स्लोप किसका ज्यादा है, सेकंड का, मतलब सेकंड क्या हुआ, एडियाबेटिक। जिसका स्लोप ज्यादा वो एडियाबेटिक। तो स्लोप किसका ज्यादा है, सेकंड वाले का, सेकंड वाला हो जाएगा एडियाबेटिक, ये हो गया ए, है ना। और थर्ड वाले का क्या हो जाएगा, थर्ड वाले का हो जाएगा, थर्ड वाले का हो जाएगा मेरे पास आइसोथर्मल, यानी कि ये हो गया। फिर फोर्थ क्या है, फोर्थ प्रोसेस में देखो आपने प्रेशर कांस्टेंट रखा हुआ है इस तरह से, तो प्रेशर कांस्टेंट मतलब फोर्थ हो गया आइसोबैरिक, है ना। तो देखो वन में तो आएगा सी, मतलब पी में तो आएगा सी, पी में सी, इन दोनों में दिया तो ये दोनों गलत हो गए। फिर क्यू में आएगा ए, क्यू में ए, इसमें दिया हुआ फर्स्ट ऑप्शन, तो मेरा फर्स्ट ऑप्शन जो है वो 42 का सही हो जाएगा। देखो आर में इसमें डी दिया हुआ है और एस में बी दिया हुआ है, बिल्कुल सही चल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। तो ये बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, प्रोसेस आइडेंटिफाई करने वाला, और आपका 42 का फर्स्ट ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो जाएगा। कोई कंफ्यूजन इसमें? आगे बढ़ते हैं हम हमारे 43 क्वेश्चन पे। एक बार नोट कर ले बेटा, बहुत इजी क्वेश्चन था, है ना। 43 क्वेश्चन में आपसे बोला है कि नॉर्मल टेम्परेचर और प्रेशर, प्रेशर पे गैस है पॉइंट वन ग्राम एक्चुअली वाटर है, है ना, और इसको हमने 100 डिग्री सेंटीग्रेड की वेपर में कन्वर्ट कर दिया और उसके लिए आपको 54 कैलोरी हीट देनी पड़ी। तो आपको बताना है कि इंटरनल एनर्जी का चेंज कितना हुआ। ध्यान रखना बेटा, आप जब किसी पानी को 100 डिग्री सेंटीग्रेड पे कन्वर्ट करते हो, है ना, मतलब आपने उसको वेपराइज किया है ना, तो इंटरनल में चेंज कितना हुआ, तो हम कैसे लिखेंगे इसको, हम लिखेंगे Q, देखो Q क्या होता है, delta U plus W, W क्या हो जाएगा, अच्छा पहले Q कितना दिया आपने, 54 कैलोरी को 4.2 जूल से मल्टीप्लाई, 4.2 से मल्टीप्लाई कर दो, जूल में कन्वर्ट करना है, डेल्टा U। अब देखो इस दौरान प्रेशर कांस्टेंट रहा ना, तो प्रेशर कांस्टेंट मतलब P delta V क्या हो जाएगा, वर्क डन, है ना। तो वर्क डन क्या हो जाएगा, P delta V, एक बार मैं साइड में सॉल्व कर लेता हूं। प्रेशर कितना है 1.013 टेन टू the power five, volume पहले कितना था 0.1 ग्राम। देखो पानी की डेंसिटी होती है 1 ग्राम पर सीसी, है ना। पानी के लिए रो क्या होता है, वन ग्राम पर सीसी। अब यहाँ पॉइंट वन ग्राम मास है, इसका मतलब पॉइंट वन सीसी वॉल्यूम हुआ ना, तो इसका मतलब V final, अब ये हो जाएगा V final minus V initial. Final volume कितना है 161.1, पहले कितना था पॉइंट वन, और ये क्या था सीसी, सीसी को हम कन्वर्ट करेंगे टेन पावर माइनस सिक्स, ये मीटर क्यूब में कन्वर्ट हो गया। तो इसका आंसर आएगा मेरे पास ten to the power minus one और इधर बच जाएगा वन सिक्सटी सेवन। तो इसको सॉल्व करने पे जो आपका आंसर बनेगा वो बनेगा 16.917, ये ऑलमोस्ट 17 मान लेते हैं। और इधर भी जब आप 54 और 4.2 को मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आंसर हो जाएगा 226.8 डेल्टा यू, और ये ऑलमोस्ट 16.9 इसको मान लेते हैं। तो ये सॉल्व करने पे कितना आएगा 16.9 को जब आप इसमें से माइनस करोगे तो आपका आंसर जो अप्रोक्स बनेगा वो बनेगा 208.7। तो ये 208.7 ये आपका आंसर बन गया। बेसिक कंसेप्ट क्या था, आपको एक तो वर्क डन कैलकुलेट करना था और वैल्यू यहाँ पुट करनी थी इससे, ये दो बेसिक कंसेप्ट है इस क्वेश्चन के, बाकी सब कैलकुलेशन है, है ना। तो जैसा आप देख रहे हैं काफी सारे क्वेश्चन जो है कैलकुलेटिव ही आ रहे हैं, है ना। आपको बेसिक फॉर्मूला आसानी से पता होना चाहिए, और जब हम साल दो साल की प्रिपरेशन करते हैं तो ये उम्मीद की जाती है किसी बच्चे से कि उसको फॉर्मूला आराम से पता हो, सारे फॉर्मूला एकदम दिमाग में छपे हुए हों। ओके, तो बिल्कुल फॉर्मूला आपको पता होंगे, ये क्वेश्चन आराम से हो जाएंगे एग्जाम में। ओके, एग्जाम में कोई बहुत ज्यादा टफ क्वेश्चन नहीं आते हैं, एग्जाम में बिल्कुल आसान लेवल के क्वेश्चन आ रहे हैं। हमने पूरी हीट का डिस्कशन कर लिया, आगे भी जो क्वेश्चन आएंगे इजी आएंगे। ठीक है, 43 के बाद अगला आता है हमारा 44 क्वेश्चन। एक बार इसे नोट करें बेटा। 44 क्वेश्चन में आपको यहाँ पे एक वीटी ग्राफ दिया हुआ है और प्रेशर पे सिंपल सा रिलेशन देखो। मैं वॉल्यूम कांस्टेंट मान लेता हूँ, चलो मैंने एक वॉल्यूम फिक्स कर दिया कुछ V1 या V not volume fix कर दिया। अब इस V not volume पे देखो, वॉल्यूम अगर फिक्स हो तो मैं बोल सकता हूँ प्रेशर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टेम्परेचर, है ना, या ऐसा बोल सकते हैं कि पीवी, दो आप इक्वेशन बना लो, ऐसे अगर आपको कंफ्यूजन हो रहा है, कई बच्चे सोचेंगे सर ये वॉल्यूम कांस्टेंट का है तो प्रेशर कांस्टेंट का ग्राफ है। बिल्कुल, जब भी वीटी ग्राफ स्ट्रेट लाइन हो प्रेशर कांस्टेंट होता है, पर इसने एक्चुअली दो प्रेशर के लिए बनाया हुआ है, एक बार P1 के लिए बनाया और एक बार P2 के लिए बनाया। ठीक है, तो अब इस केस में हम इसको ऐसे समझते हैं कि मैंने जैसे ही दो इक्वेशन बना ली, मान लो, है ना, P1 V naught, ये वाला टेम्परेचर मान लेता हूँ T1 और ये वाला मान लेता हूँ T2। ठीक है, तो P1 V naught बराबर N R T one, P two V naught बराबर एन आर टी टू। अब दोनों इक्वेशन को डिवाइड करो, V naught से V naught खत्म, एन आर से एन आर खत्म, तो P one upon P two बराबर T one upon T two. अब हमें पता है कि टी वन ज्यादा है, कंफर्म है, है ना, तो हमें पता है कि T one greater than T two, इसका मतलब कंफर्म है कि पी वन जो है वो पी टू से तो ज्यादा ही आएगा।
तो P1 greater than P2 मेरा आंसर हो गया इसका फर्स्ट। ओके, तो ये इजी क्वेश्चन था, फर्स्ट इसका आंसर आ रहा है। 45 की बात करते हैं नेक्स्ट, है ना। अच्छा इसमें है ना, जैसे आपको ये सोचने में आ रहा होगा मैंने वॉल्यूम कांस्टेंट क्यों लिया, कोई बात नहीं, मैं टेम्परेचर कांस्टेंट लेके भी कर सकता हूँ। जैसे इधर देखते हैं, मैंने एक टेम्परेचर मान लिया कांस्टेंट, कोई टी नोट मान लिया। अब जो P1 वाला ग्राफ है उसके कोरस्पॉन्डिंग वॉल्यूम को V1 मान लिया, इस वाले के वॉल्यूम को V2 मान लिया, है ना। तो मेरे पास इक्वेशन क्या बनेगी, P1 V1 बराबर N R T naught, P2 V2 बराबर एन आर टी नोट। वही दोनों इक्वेशन में एन आर टी नोट तो कॉमन ही है ना दोनों तरफ। इसका मतलब ये हुआ कि P1 V1 बराबर P2 V2। अब हमें पता है कि V2 जो है वो कंफर्म V1 से ज्यादा है। अब V2 ज्यादा है फिर भी इक्वेशन बैलेंस है, इसका मतलब P2 कम रहा होगा, तो P2 less than P1 आएगा सही। तो आपके दोनों तरीके से आपका आंसर एक ही आ रहा है कि P1 बड़ा आ रहा है, प्रेशर जो है P1 है वो P2 से बड़ा आ रहा है, तो आपका आंसर वही हो जाएगा। इस तरीके से भी आपका फर्स्ट ऑप्शन ही बनेगा। दोनों तरीके में से कोई सा भी कर सकते हो आप, चाहो तो कॉमन वॉल्यूम लेके सॉल्व कर लो या कॉमन टेम्परेचर लेके सॉल्व कर लो, ठीक है। अगला आता है हमारा 44 के बाद 45। 45 में आपको नेट वर्क डन पूछा है। देखो जब भी पीवी ग्राफ एक साइक्लिक प्रोसेस आए तो साइक्लिक प्रोसेस का इस तरह से पीवी ग्राफ का जो एरिया अंडर कर्व होता है वो किसको रिप्रेजेंट करता है, नेट वर्क डन, है ना। और हमें पता है कि ए से बी प्रोसेस का वर्क डन पॉजिटिव है, है ना, बी से सी का वर्क डन, देखो इसमें ऐसे समझेंगे कि वर्क डन जो है ए से बी प्रोसेस में वो पॉजिटिव आएगा, बी से सी का वर्क डन जीरो आएगा और सी से ए का वर्क डन जो है वो नेगेटिव आएगा। तो फिर ओवरऑल आंसर क्या आएगा, पॉजिटिव या नेगेटिव? तो हमें पता है कि ओवरऑल आंसर इसमें देखो ए से बी का वर्क डन ज्यादा है, सी से ए का जो वर्क डन है उसका एरिया तो कम आएगा ना, ये देखो छोटा सा एरिया आ रहा है, है ना। भाई सी से ए का वर्क डन निकालना हो तो आपका छोटा एरिया, लेकिन जब आपको ये वाला वर्क निकालना है ए से बी वाला, तो इसमें देखो आपका पूरा बड़ा वाला एरिया काउंट होगा ना इतना। इसका मतलब ए से बी में एरिया ज्यादा है इसलिए ए से बी का एरिया वर्क डन ज्यादा होगा। तो हम ये बोल सकते हैं कि ए से बी का वर्क डन जो है वो सी से ए के वर्क डन से ज्यादा होगा, इसका मतलब नेट वर्क डन जो है वो पॉजिटिव आएगा। तो नेट वर्क डन पॉजिटिव आएगा तो हमें पता लग गया। अब एरिया निकालते हैं, तो एरिया कौन सा लेना है मुझे, ये खाली ये वाला एरिया। तो वर्क डन क्या हो जाएगा, हाफ इंटू बेस, बेस यानी कि ए सी और हाइट क्या हो जाएगा यानी कि बी सी, ये हाइट। तो हाफ ए सी क्या है, six minus two into ten to the power minus three, ठीक है। फिर उसके बाद मेरे पास आएगा दूसरा बेस का हाइट बी सी क्या हो जाएगा, सिक्स और टू, सिक्स सॉरी सिक्स नहीं सेवन है यहाँ पे ना, सेवन माइनस टू होगा इधर, और इधर six minus two ten to the power five, तो कितना आएगा half five ten to the power minus three, और ये हो जाएगा तो ये कितना हो गया मेरे पास फाइव फोर, ये हो गया twenty by two ten to the power two, यानी कि ये हो जाएगा थाउजेंड जूल। तो मेरे पास जो वर्क आ रहा है वो आ रहा है थाउजेंड जूल पॉजिटिव, तो मेरा फोर्टी फोर फाइव का जो आंसर आएगा वो आएगा फोर्थ। ठीक है, तो ये आपको सिंपल वर्क डन का जो फॉर्मूला होता है पी डेल्टा वी, मतलब कि एरिया अंडर पीवी ग्राफ, वो यूज करना और उससे आपको वर्क डन कैलकुलेट करना है। बिल्कुल फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है देखो। ओके, तो दो ऑप्शन तो खैर वैसे भी गलत है कि नेगेटिव नहीं आएगा, जीरो नहीं आएगा। अब बचे हुए दो ऑप्शन, उसके लिए कैलकुलेशन फिर यहाँ करनी पड़ेगी, है ना भाई। एक बार तो सिर्फ पिछले वाला क्वेश्चन मैंने बताया था एक में कि तीन ऑप्शन गलत हो तब तो कैलकुलेशन करनी नहीं है, पर यहाँ केवल दो ऑप्शन गलत पता लगे, बाकी दो में कंफ्यूजन है कि भाई प्लस में दो ऑप्शन है, तो फिर अब यहाँ आपको कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, है ना। बट ठीक है, कैलकुलेशन इजी है, यहाँ पे डेटा टफ नहीं है, है ना। तो ये आपका 45 क्वेश्चन हो गया, कोई कंफ्यूजन इसमें? आगे बढ़ते हैं 46 क्वेश्चन में आपको इसमें वर्क डन बताना है। देखो वापस वही साइक्लिक प्रोसेस का वर्क डन क्या होता है, पीवी ग्राफ का एरिया, लेकिन ये ग्राफ देखो एंटी क्लॉकवाइज चल रहा है, मतलब वॉल्यूम कम होने वाला पार्ट इसमें ज्यादा है, है ना। और दूसरा ग्राफ क्या है मेरा, दूसरा ग्राफ आएगा इसमें इस तरह से। तो देखो इस ग्राफ का वर्क डन जो आएगा वो आएगा पॉजिटिव, और जो ऊपर वाला ग्राफ है इसका वर्क डन आएगा मेरे पास नेगेटिव। लेकिन वर्क डन ज्यादा किसका आएगा? अब देखो यहाँ पे देखें तो ये ट्रायंगल की जो ये वाली साइड है वो कितनी है, three P naught minus two P naught, तो ये पी नॉट हो गया। ये वाला कितना है, ये भी है we not के बराबर, ये भी कितना है, देखो डिफरेंस पी नॉट, ये भी कितना है we not. तो जब दोनों ट्रायंगल में बेस सेम है, दोनों ट्रायंगल में हाइट सेम है, तो एरिया सेम आएगा, बट एक पॉजिटिव आ रहा है और एक नेगेटिव आ रहा है, तो एक पॉजिटिव एरिया और उतना ही नेगेटिव एरिया, तो बताओ नेट वर्क डन कितना हो बेटा, जीरो, है ना। अब कैलकुलेशन नहीं करनी है, बस आपने देख लिया कि एक पॉजिटिव एक नेगेटिव एरिया आएगा, पॉजिटिव ये नीचे वाला एरिया पॉजिटिव, ऊपर वाला नेगेटिव, और हमें पता है कि दोनों ट्रायंगल सिमिलर है एक तरह से, है ना, तो इसका मतलब कि दोनों का एरिया सेम होगा, तो हमारे पास टोटल वर्क डन क्या जाएगा, जीरो। फोर्टी सिक्स का आंसर हो गया। कोई कंफ्यूजन बेटा इसमें? आगे बढ़ते नेक्स्ट हमारे 47 नंबर क्वेश्चन पे। 47 नंबर क्वेश्चन में एक ट्रांजिशन दिया हुआ है, पीवी ग्राफ आपको यहाँ दिया गया है, है ना, ये प्रेशर और ये वॉल्यूम, और आपसे बोला है कि इंटरनल एनर्जी का चेंज कितना होगा। तो देखो इंटरनल एनर्जी का चेंज का एक सिंपल सा फॉर्मूला होता है F by two N R delta T, है ना, मतलब कि F by two N R T two minus T one. अब देखो टी टू कैसे निकालूंगा मैं, P two V two upon N R, P one V one upon N R, N R common आके इससे कट जाएगा, तो क्या है मेरे पास F by two P two V two minus P one V one. F कितना है इसका, एफ है इसका एफ जो है वो है मेरे पास आ, कौन सी गैस है, देखो ये, ये है आइडियल डायटोमिक गैस, तो five by two. P two कितना है, पी टू है मेरे पास दो और we to है सिक्स, तो two into six minus P one कितना है फाइव, we one कितना है फोर, है ना, तो टू और सिक्स और फाइव और फोर। और प्रेशर में कितनी पावर आ रही है, किलो, किलो पास्कल दिया हुआ है ना, टेन पावर थ्री आएगा साथ में प्रेशर का, वॉल्यूम तो डायरेक्ट मीटर क्यूब में दिया हुआ है ना, तो कोई दिक्कत नहीं। तो देखो आंसर क्या बनेगा आप आपका five two twelve minus twenty यानी कि माइनस का एट और टेन टू दी पावर थ्री, तो कितना आ जाएगा बेटा, ये आ जाएगा माइनस ट्वेंटी किलो जूल। तो माइनस ट्वेंटी किलो जूल जो है वो आपका आंसर आ रहा है। इसका मतलब मेरा ऑप्शन नंबर इसमें कौन सा सही हो गया, थर्ड। तो बिल्कुल बेसिक फॉर्मूला आपको रिकॉल करना है। डेल्टा यू का एक ही फॉर्मूला है पूरी थर्मो में, F by two N R delta T. Delta T का मतलब है T two minus T one, यानी कि T B minus T A बोल सकते हैं, ये टी टू बोल दो और इसको टी वन बोल दो। तो टी टू टी वन यानी कि जो फाइनल और इनिशियल टेम्परेचर का डिफरेंस है वो आपको यहाँ पुट करना, और बिल्कुल बिल्कुल मैथमेटिकल चल रहा है सारा। टी टू टी वन को गैस इक्वेशन से P V upon N R करके लिख दिया मैंने, सॉल्व किया और डेटा पुट करना है। ये है बिल्कुल calculation based question, formula based question, है ना। इसमें कोई ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है, आपको फॉर्मूला याद होने चाहिए और फॉर्मूला लगाना आना चाहिए बस। ओके, 47 क्वेश्चन के बाद हम आगे बढ़ते हैं हमारे 48 क्वेश्चन पे। 48 क्वेश्चन में देखो आपको वीटी ग्राफ दिया हुआ है, है ना। अब देखो वीटी ग्राफ जो है वो V directly proportional to T है, इसका मतलब प्रेशर क्या हुआ, कांस्टेंट, यही हुआ ना इसका मतलब। अब जब प्रेशर कांस्टेंट हो तो ये रेशियो किसका पूछना है, ratio of work done by gas to heat absorbed, यानी कि वर्क और डेल्टा क्यू का रेशियो आपसे पूछा है। वर्क डन का फॉर्मूला कांस्टेंट प्रेशर वाले केस में होता है एन आर डेल्टा टी, और डेल्टा क्यू का फॉर्मूला होता है एन सीपी डेल्टा टी। ये तो खत्म, आर है ना, और सीपी कितना हो जाएगा F by two plus one R से आर खत्म, तो F by two, F by two कौन सा मोनोएटॉमिक गैस है, मोनोएटॉमिक का एफ कितना होता है three, three by two plus one, one upon five by two, two by five, two by five का क्या हो जाएगा फोर, तो टू बाई फाइव का हो जाएगा मेरा फोर्थ ऑप्शन, इसमें कोई कंफ्यूजन, ठीक है। तो 48 का हो गया फोर्थ। ओके, आगे बढ़ते हैं हमारे 49 क्वेश्चन, है ना। ये बोल रहे हैं कि एक ऐसी प्रोसेस जिसमें हीट ना तो एब्जॉर्ब हो ना ही रिलीज हो, उससे क्या बोलते हैं। बिल्कुल डेफिनेशन बेस्ड क्वेश्चन है बेटा ये तो। एडियाबैटिक प्रोसेस जिसमें हीट ना तो रिलीज होती है ना एब्जॉर्ब होती है, डेल्टा क्यू नेट जीरो होता है, है ना। अब ये जिससे को क्वेश्चन नहीं आता है, मान लो अगर ये चीज किसी को नहीं आती तो इसका मतलब हम क्या बोलेंगे कि उस बच्चे ने बिल्कुल बेसिक थ्योरी भी नहीं पढ़ी है, है ना। तो डेल्टा क्यू जीरो केवल कौन सी प्रोसेस में होता है, एडियाबैटिक प्रोसेस में, ठीक है। तो ये अपना डायरेक्ट क्वेश्चन हो गया।
फिफ्टी, फिफ्टी में बोल रहे हैं कि ए और बी जो है वो सिलेंडर है ना सेम कैपेसिटी के हैं, सेम कैपेसिटी मतलब सेम वॉल्यूम के हैं, और आपस में दो स्टॉप कॉक से जुड़े हुए हैं ना इस तरह से। और ये बोल रहे हैं ए में कोई गैस भरी हुई है, है ना, यहाँ पे तो आपने गैस भर दी है ना, और इसमें क्या है, इसमें वैक्यूम है, मतलब यहाँ प्रेशर बी का जीरो है, है ना, और आपने यहाँ पे कोई लॉक लगा रखा है, ठीक है। और ये पूरा का पूरा सिस्टम क्या है, आ, ये हीट इंसुलेटेड है, मतलब इसमें हीट जो है वो सिस्टम में ना तो आ सकती है और ना सिस्टम से बाहर हीट जा सकती है। ये पूरा का पूरा सिस्टम जो है वो इंसुलेटेड किया हुआ है इस तरह से। तो ध्यान रखना बेटा, जब किसी भी सिस्टम में ना हीट आती है और ना हीट जाती है, अभी मैंने लास्ट क्वेश्चन किया, तो सिस्टम को अपन क्या बोलते हैं, उस सिस्टम को बोलते हैं एडियाबैटिक, है ना। तो यहाँ पे जो प्रोसेस हो जाएगा वो हो जाएगा, सॉरी प्रोसेस जो होगा वो कैसा हो जाएगा, प्रोसेस होगा एडियाबैटिक। तो अपना आंसर क्या हो गया, एडियाबैटिक प्रोसेस, क्योंकि इस प्रोसेस में सिस्टम कोई हीट नहीं ले रहा है, थर्मली इंसुलेटेड बोल दिया ना, इसका मतलब ना हीट लेगा ना हीट देगा। तो ये पूरी प्रोसेस जो है वो एडियाबैटिक एक्सपेंशन बोलेंगे इसको। जैसे आप ये पिन हटाओगे ना तो ये गैस जो है वो दोनों कंटेनर में फैल जाएगी, एडियाबैटिक तरीके से फैलेगी बट ये, ठीक है। तो ये अपना हो गया 50 का ऑप्शन 4। इसमें कोई कंफ्यूजन? आगे बढ़ते हैं हमारे 51 क्वेश्चन पे। 51 क्वेश्चन में आपको यहाँ पे दो ग्राफ दिखाए गए हैं, चार ग्राफ दिखाए गए हैं। तो ये बोल रहे हैं कि इनमें से कौन सा एडियाबैटिक को रिप्रेजेंट करता है। देखो प्रेशर कांस्टेंट, तो ये कौन सा हो गया, आइसोबैरिक, यानी कि समदाबी प्रक्रम, है ना। फिर इसमें है वॉल्यूम कांस्टेंट, तो ये कौन सा हो गया, आइसोकोरिक, मतलब कि सम आयतनी प्रक्रम। थर्ड और सेकंड की बात करते हैं। देखो रूल क्या है, स्लोप जिसका ज्यादा हो वो एडियाबैटिक है। स्लोप किसका ज्यादा है, टू का, तो ये हो जाएगा एडियाबैटिक यानी कि रुद्धोष्म प्रक्रम, और ये हो जाएगा आइसोकोरिक, सॉरी आइसोथर्मल यानी कि समतापी प्रक्रम। तो इसमें बोल रहे हैं कि कौन सा एडियाबैटिक है, सेकंड वाला ग्राफ। अब सेकंड वाला ग्राफ फर्स्ट ऑप्शन में, देखो बच्चे जल्दबाजी में क्या करते हैं, हाँ second graph adiabatic, second option tick कराते हैं। ऑप्शन सेकंड टिक नहीं करना है, सेकंड वाला ग्राफ किस ऑप्शन में है उस ऑप्शन को टिक करना है। तो आपका ऑप्शन कौन सा होगा इसका, फर्स्ट ऑप्शन। ध्यान रखना बेटा, जल्दबाजी में मिस्टेक हो जाती है, ठीक है। तो आपका 51 का फर्स्ट ऑप्शन जो है वो करेक्ट हो गया, है ना। फर्स्ट ऑप्शन में जो ग्राफ सेकंड दिया है वो करेक्ट हो गया, ठीक है। तो ये बिल्कुल सिंपल थ्योरेटिकल क्वेश्चन है। 51 का 52 की बात करते हैं। 52 में आपको PV, P1 V1 T1 और P2 V2 T2 तक जाने के लिए गैस जो है वो इस तरह की प्रोसेस को फॉलो करती है, PV square by C, है ना। अब समझना इसमें PV square बराबर कांस्टेंट, इसको मैं टेम्परेचर के साथ अगर कन्वर्ट करता हूं तो P को मैं लिख देता हूं nRT by V, V square constant, तो इस रिलेशन आएगा टीवी बराबर कांस्टेंट। अब इन दोनों इक्वेशन में इससे अगर देखते हैं मैं वॉल्यूम बढ़ाऊंगा तो प्रेशर क्या होगा, तेजी से घटेगा। इसके हिसाब से मैं वॉल्यूम बढ़ाऊंगा तो टेम्परेचर घटेगा, ये तो कंफर्म है घटेगा। तो देखो वॉल्यूम जब बढ़ा रहे हैं तो प्रेशर भी घट रहा है, टेम्परेचर भी घट रहा है, मतलब अगर V2 ज्यादा हुआ तो पक्की बात है T2 तो कम होगा, सही बात है, है ना। लेकिन P और V में रिलेशन देखो, यहां अगर मैं P2 मैंने कि प्रेशर कम करता हूं, इस रिलेशन से पता लगा कि अगर मैं प्रेशर को कम करता हूं तो पक्की बात है वॉल्यूम जो है वो कम होगा, वॉल्यूम बढ़ेगा, प्रेशर कम करेंगे तो वॉल्यूम बढ़ेगा, है ना। तो यहां आपने P2 को कम किया तो V2 तो ज्यादा आना चाहिए था, तो ये गलत हो गया, है ना। फिर POT का रिलेशन, तो POT का रिलेशन हम यहां से देख लेते हैं, इसको V को हटा दो तो P यहीं पे देख लेते हैं ना इसको, तो ये अपन क्या करेंगे, इसमें P और T का रिलेशन चाहिए ना, तो T को तो रखो, P की जगह लिख दो मुझे, यहाँ लिख देते हैं हम P sorry N R T by P constant, तो क्या हो जाएगा T square directly proportional to P, मतलब प्रेशर बढ़ाओगे टेम्परेचर बढ़ेगा, तो आपने P2 कम किया तो T2 कम होना चाहिए था, तो ये गलत हो गया, है ना, ये भी गलत हो गया। तो आपका एक पहला ऑप्शन सही आ गया इसमें। तो इसमें सिंपल आपको जो रिलेशन है इसी को कन्वर्ट करके अलग अलग रिलेशन निकाल लो। जैसे एक तो ये निकाल लिया मैंने, एक ये निकाल लिया, है ना, एक ये निकाल लिया, इस तरह से, और देखते जाओ कि प्रेशर बढ़ाएंगे तो टेम्परेचर पे क्या इफेक्ट आएगा, वॉल्यूम पे क्या इफेक्ट आएगा, इस तरह से सिंपल करना है इसको, कोई कंफ्यूजन इसमें, है ना। ये हो गया अपना 52 क्वेश्चन। तो वापस बच्चों CLC के बारे में, जैसा कि आपने देखा है CLC का ट्रैक रिकॉर्ड बरसों का ट्रैक रिकॉर्ड है, और आप अपने करियर में अगर आपने डॉक्टर और इंजीनियर बनने का सपना देखा है तो CLC आपके उस सपने को साकार करने के लिए हमेशा तत्पर खड़ी है। नेक्स्ट सेशन जो अपना आने वाला है 23-24, उसके लिए आपके जो बैच अनाउंसमेंट है, टारगेट कोर्स, है ना, टारगेट कोर्स जो बच्चे इस साल ट्वेल्थ दे चुके हैं, जिनको अगले साल NEET और JEE का एग्जाम देना है 2024 में, उनके लिए एक साल का टारगेट कोर्स है। जो ट्वेल्थ तक प्रिपरेशन नहीं कर पाए या प्रिपरेशन करी पर उनकी प्रिपरेशन स्ट्रॉन्ग नहीं हुई है, उस प्रिपरेशन को और मजबूत करने के लिए टारगेट कोर्स जो कि सिक्स अप्रैल से शुरू होने वाला है, एक साल इसकी ड्यूरेशन है, ट्वेल्थ पास बच्चों के लिए है, NEET के लिए भी और JEE के लिए भी है। उसके बाद फाउंडेशन, जो बच्चे इस साल इलेवंथ में जाने वाले हैं या जो इस साल ट्वेल्थ में जाने वाले हैं, उनके लिए एक साल का कोर्स है NEET और JEE के लिए, तो वो भी सिक्स अप्रैल से शुरू हो रहा है। Two in one course, two in one course जो बच्चे इलेवंथ में किसी वजह से कोचिंग नहीं कर पाए, है ना, भाई कई बार बच्चे सोचते हैं जो दूर दराज के इलाकों में होते हैं कि यार हम ट्वेल्थ के बाद कोचिंग करने जाएंगे, उनके कुछ दोस्त इलेवंथ में कोचिंग करने जा चुके होते हैं, तो उनको लगता है कि जब वो अपने दोस्तों से बात करते हैं इलेवंथ पूरा होने के बाद, तो उनको लगता है कहीं ना कहीं जो कोचिंग वाले उनके दोस्त हैं, जो पढ़ने वाले हैं, वो अच्छा कर रहे हैं, उनसे न्यूमेरिकल सोल्व हो जाते हैं, है ना, वो दोस्त से किताबें भी लगा लेते हैं। तो स्कूल वाला बच्चा अपने आप को उस वक्त ठगा हुआ महसूस करता है कि यार मैं क्यों नहीं कर पा रहा हूँ, मुझे क्यों नहीं इतना सिखाया गया है। तो उसको फिर लगता है कि अब मैं ट्वेल्थ के साथ एग्जाम कैसे दे पाऊंगा, मेरी तो तैयारी नहीं हुई है।
है ना। बच्चा फिर सोचता है अगर मैं ट्वेल्थ के फाउंडेशन बेच में एडमिशन लेता हूँ इस वाले में, तो फिर मेरा इलेवंथ कैसे कवर होगा। तो इन सारी जो समस्याएं हैं उसका एकमात्र सॉल्यूशन है टू इन वन बैच। मतलब एक ऐसा बैच जिसमें बच्चे को जो अब ट्वेल्थ में जाने वाला है उसको ट्वेल्थ भी पढ़ाई जाएगी और साथ में इलेवंथ भी पढ़ाई जाएगी, है ना। मतलब इलेवंथ और ट्वेल्थ दोनों क्लास का सिलेबस एक ही क्लास टू इन वन में करवाया जाएगा। सिक्स अप्रैल से बैच शुरू हो रहा है, है ना। इसमें आपको इलेवन ट्वेल्थ दोनों क्लास का सिलेबस एक ही साल में करवाया जाएगा। तो जो बच्चे किसी भी कारणवश ग्यारहवीं में कोचिंग नहीं ज्वाइन कर पाए या ग्यारहवीं में कोचिंग ज्वाइन कर ली बट उनको लगता है कोचिंग में किसी और कोचिंग में उनको इतना नहीं पढ़ाया गया है, तो वो आकर के CLC का टू इन वन बैच बिल्कुल ज्वाइन करें। यहाँ पे आपको अपने जो सारे डाउट्स है पुराने वो भी कवर होंगे और साथ में आप ट्वेल्थ के साथ जो एग्जाम देंगे उसमें आपका काफी स्कोर जो है वो बढ़ेगा। ओके, उसके बाद एनडीए जो हमारे डिफेंस के बैच होते हैं उसमें उसी तरह से टारगेट ट्वेल्थ पास बच्चों के लिए, इलेवंथ ट्वेल्थ फाउंडेशन और साथ में इलेवंथ फाउंडेशन <clears throat> सारे बैच आपके सिक्स अप्रैल और ट्वेंटी अप्रैल दोनों शुरू हो रहे हैं, ठीक है। मतलब छह अप्रैल से बैच शुरू हो रहा है और कोई छह अप्रैल को नहीं आ सकता है, ट्वेंटी अप्रैल से भी शुरू हो रहा है। उसके अलावा फ्री फाउंडेशन के हमारे बैच जो है, फ्री फाउंडेशन होता है नाइन सिक्स टू टेन डिवीजन, जो छोटे बच्चे होते हैं जिनको लगता है कि उनको आगे NEET और JEE का एग्जाम देना है, ऑल इंडिया लेवल पे एग्जाम देना है, तो बच्चे छोटी एज से ही शुरुआत करेंगे तो उनके बड़ी क्लासेस में जब वो आएंगे तो लोड कम रहेगा और दूसरा उनके सक्सेस के चांस ज्यादा होंगे, ठीक है। तो उसके लिए हमारा सिक्स टू टेन तक के बच्चों के लिए प्री फाउंडेशन डिवीजन, उसके भी बैच आपके सिक्स और ट्वेंटी अप्रैल से शुरू हो रहे हैं। ओके, उसके अलावा क्लासरूम जो है CLC हेड ऑफिस SIKAR तो है ही सही, उसके अलावा अलवर जयपुर में हमारे दो सेंटर है, ये हमारे ऑफलाइन क्लासरूम है। इसके बाद और ऑनलाइन तो आप कहीं भी पढ़ सकते हैं CLC के ऑनलाइन प्रोग्राम में। टेस्ट सेंटर जो है हमारे वो है कोटा, बीकानेर, जोधपुर, दिल्ली, हिसार, और जो इतने भी हमारे क्लासरूम सेंटर है वहां पे भी टेस्ट सेंटर है। मतलब ये तो टेस्ट सेंटर भी है, यहाँ पे क्लासेस भी हैं, उसके अलावा यहाँ केवल टेस्ट है, ऑफलाइन टेस्ट है ना। ये बच्चा जब ऑफलाइन टेस्ट देता है उसको ऐसा फील होता है कि वो एग्जाम जैसे NEET है JEE के एग्जाम उसको ऑफलाइन देने होते हैं, तो बेटर है वो अपने घर से बाहर निकल के दे, है ना, और थोड़ा एग्जाम का माहौल फील करे। तो आपको टेस्ट सेंटर ये यहाँ पे आके आप ऑफलाइन टेस्ट दे सकते हैं, नहीं आ सकते तो ऑनलाइन टेस्ट सीरीज तो आप घर पे ही बैठ के ही ज्वाइन कर सकते हैं, कोई इसमें दिक्कत नहीं। ओके बच्चों, आगे हम बढ़ते हैं हमारी DIAMOND Test Series, जिसमें हमारे NEET 2023 की जो प्रिपरेशन है उसके लिए आपके पास एक टेस्ट सीरीज है जिसमें पार्ट टेस्ट है, पार्ट टेस्ट वन जिसमें आपका इलेवंथ का कुछ पोर्शन है, पार्ट टेस्ट टू थ्री, इसमें आपके इन तीनों पार्ट टेस्ट में इलेवंथ के टॉपिक कवर है, पार्ट टेस्ट फोर फाइव सिक्स इसमें ट्वेल्थ का कवर है, बीच में दो आपके ए आई ओ टी है, है ना, जिसमें कि आपका NEET फुल सिलेबस है, ए आई ओ टी मतलब ऑल इंडिया ओपन टेस्ट, दो इसमें part test syllabus part test को कवर करते हो दंगल वन और दंगल टू।
इसमें तो दंगल वन में इलेवेंथ का पार्ट है, दंगल टू में आपका ट्वेल्थ का पार्ट है, है ना। ये ट्वेल्थ पार्ट के लिए है और ये इलेवेंथ पार्ट के लिए। उसके अलावा बाकी के जो दंगल है वो फुल सिलेबस है, इलेवन ट्वेल्थ दोनों फिक्स, मतलब कि फाइनल जो NEET पैटर्न है उसके हिसाब से। तो टेस्ट सीरीज ये आपके लिए काफी बेनिफिशियल है, आपको ये ज्वाइन करनी चाहिए और पूरा सिंसियरली इसको अटेम्प्ट करना चाहिए, क्योंकि ये जो स्कोर यहाँ आने वाला है यकीन मान लीजिए NEET में उससे बढ़कर ही आएगा। ओके बेटा, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं हमारे अगले सेक्शन कार्नो इंजन पे। कार्नो इंजन में हमारा आपको एक रेफ्रिजरेटर के लिए परफॉर्मेंस कोएफिशिएंट दिया हुआ फाइव और अंदर का टेम्परेचर दिया हुआ है माइनस ट्वेंटी, तो बाहर का टेम्परेचर बताना है। देखो सिंपल सी बात है, ईटा बीटा प्लस वन जो होता है वो कितना होता है, वन होता है। फाइव यहाँ पे परफॉर्मेंस कोएफिशिएंट दिया हुआ है, ईटा कितना आ जाएगा वन बाई सिक्स, ये होता है one minus T two by T one, one by six, तो T two by T one कितना हो जाएगा फाइव बाई सिक्स। तो अब यहाँ पे टी टू कितना दिया आपको, टी टू दिया हुआ है two seventy three minus twenty T one five by six, तो टी वन कितना हो जाएगा two fifty three six by five. अब जब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपका आंसर जो आएगा वो अप्रोक्स इसमें आएगा सॉल्व करने पे थ्री जीरो फोर के आसपास टी वन, ये केल्विन में है, जब इसको कन्वर्ट करोगे ऑलमोस्ट थर्टी वन डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास आपका ऑप्शन आ जाएगा। तो आपका ऑप्शन नंबर कौन सा सही है इसमें, आपका ऑप्शन सही है थर्ड ऑप्शन। ओके, तो 53 में आपका जो बेसिक फॉर्मूला रिलेशन होता है ईटा बीटा प्लस वन, एक तो वो काम आएगा, और दूसरा रिलेशन क्या है, ईटा होता है one minus T two by T one. ये दो रिलेशन काम आ रहे हैं, उससे अलावा और कुछ भी चीज काम नहीं आ रही। और ये ध्यान रखना है कि टी टू टी वन दोनों किसमें होते हैं, ये होते हैं केल्विन में। इसमें कोई कंफ्यूजन बेटा नोट करें। उसके बाद आता हमारा 54 क्वेश्चन। 54 क्वेश्चन में आपको कार्नो इंजन की एफिशिएंसी वन बाई टेन दिया हुआ है और इसमें टेन जूल वर्क हम कर रहे हैं। देखो कार्नो इंजन में जो सिंक होता है ना वो होता है टी टू टेम्परेचर पे, उसमें से आपको कुछ हीट एक्सट्रैक्ट करनी होती है, आपको इसके लिए कुछ वर्क करना पड़ता है सिस्टम पर, और वो सारी हीट कहाँ चली जाती है, क्यू वन यानी कि सोर्स के पास। तो बीटा जो होता है ना, वही रिलेशन हमारा ईटा बीटा प्लस वन कितना हो जाएगा वन, ये कितना दिया वन बाई टेन, तो बीटा कितना हो जाएगा टेन माइनस वन यानी कि नाइन हो गया। अब बीटा जो होता है उसका फॉर्मूला क्या होता है, बीटा होता है क्यू टू बाई डब्ल्यू, है ना। अब डब्ल्यू आपको कितना दिया है, टेन दिया हुआ है, तो ये हो जाएगा नाइन Q two ten, तो Q2 कितना हो जाएगा, Q2 हो जाएगा 90। तो ये बोल रहे हैं कि कम टेम्परेचर पे जो रिजर्वियर है, है ना, उससे कितनी हीट एब्जॉर्ब की गई है, 90 जूल हीट एब्जॉर्ब की गई है। भाई Q2 का मतलब क्या है, जो हीट आपने इस सिस्टम से एक्सट्रैक्ट की उस हीट को Q2 बोलते हैं। ओके, तो वो हीट कितनी है, 90 जूल। ऐसा बोलेंगे इसका मतलब कि 90 जूल हीट खींचने के लिए हमें 10 जूल वर्क करवाना पड़ा, और एनवायरमेंट में कितना रिलीज होगा, मान लो इससे Q1 अगर आपसे पूछा जाता तो कितना आता, 10 तो जो वर्क किया वो प्लस 90 जूल जो आपने हीट एक्सट्रैक्ट करवाई वो टोटल 100 जूल सराउंडिंग में रिलीज होगा। ओके, तो हमने अब पूरा समझेंगे, 10 जूल हमने वर्क किया, उससे 90 जूल हीट निकली, एक्सट्रैक्ट हुई, और टोटल सराउंडिंग में जो निकली रूम टेम्परेचर पे वो निकली 100 जूल एनर्जी। ओके, तो आपका 54 का आंसर फिलहाल जो पूछा है वो केवल Q2 पूछा है, 90 जूल, इसमें कोई कंफ्यूजन। आपका आता है 55। 55 में रेफ्रिजरेटर है 4 और 30 के बीच में काम कर रहा है। 4 और 30 के बीच में अगर रेफ्रिजरेटर काम कर रहा है तो उस केस में आपको ये बोला है कि 600 कैलोरी हीट पर सेकेंड बाहर निकालना है, तो उसके लिए आपको कितनी पावर कंज्यूम करनी पड़ेगी। ठीक है, सबसे पहले तो अपन क्या करते हैं, इसकी एफिशिएंसी निकाल लेते हैं। 1 minus T two by T one, जो कम टेम्परेचर होता है वो हमेशा टी टू होता है, तो ये कितना हो जाएगा 1 minus two seventy three plus four, two seventy three plus thirty, solve करने पर आएगा twenty six upon three zero three. अब हमें पता है ईटा बीटा प्लस वन क्या होता है, 1 होता है, तो बीटा प्लस वन क्या हो जाएगा वन बाई ईटा, यानी कि three zero three by twenty six, तो बीटा कितना हो जाएगा three zero three by twenty six minus one, तो 26 जब आप इसमें से माइनस करोगे तो आपका बीटा आ जाएगा two seventy seven by twenty six आ गया। अब बीटा बराबर क्या होता है, बीटा बराबर होता है आपके पास Q two by W। ठीक है, अब आपको पावर, कितना पावर रिक्वायर्ड है, तो पावर क्या हो जाएगा, पावर होता है work done by time. Work done को मैं क्या लिखूंगा, वर्क डन को मैं लिख दूंगा Q two by beta by time. अब देखो बीटा कितना दिया है, पहले तो Q2 कितना दिया है 600 कैलोरी, कैलोरी को 4.2 जूल से मल्टीप्लाई कर दो एवरी सेकेंड, तो टाइम कितना है एक सेकेंड है, और बीटा कितना है 277.26। ये क्वेश्चन जो है बेटा वो थोड़ा कैलकुलेटिव है, और इस कैलकुलेटिव क्वेश्चन में देखो लिखो सारे ऑप्शन जो है ना उसमें केवल वैल्यू सब में सेम है, 2 3 6 5 सब में आ रहा है। अब आप क्या करोगे, अप्रोक्सीमेशन करके आंसर निकालोगे, तो अपन अप्रोक्सीमेशन करते हैं। देखो ये अप्रोक्स कितनी बार कटेगा, 10 बार काट दो। ये कितनी बार कटेगा अप्रोक्स, ये 60 बच गया, छह चार कितना होता है 24, मतलब 240 के आसपास ऑप्शन आना चाहिए। देखो एक ही ऑप्शन बचा मेरा सेकंड। तो क्वेश्चन वाले ने ऑप्शन देखो वैल्यू इसीलिए सेम दी ताकि आप कैलकुलेशन में मत उलझो। भाई कैलकुलेशन करके भी तो आप यही वैल्यू लाओगे, वो तो उसने ऑलरेडी दे दी। तो आप फिर यहाँ अप्रोक्सीमेशन करके एक रेंज निकाल लो अप्रोक्सीमेट, है ना। तो हमारा अप्रोक्सीमेट आंसर 240 के आसपास आ रहा है, तो उसके आसपास का ऑप्शन क्या है 236.5। यहाँ एग्जैक्ट कैलकुलेशन में टाइम वेस्ट नहीं करना है, अप्रोक्सीमेशन करो। और बाकी अच्छा क्वेश्चन है, पहले ईटा निकालो, फिर ये रिलेशन काम में लो, उससे बीटा निकालो, और फिर आपका पावर का एक फॉर्मूला काम में ले लो। इसमें कोई कंफ्यूजन? ये आपका 55 क्वेश्चन। अगला आता है 56। 56 में आपको यहाँ पे एक रेफ्रिजरेटर दिया है, इसका टेम्परेचर T2 है भीतर का और बाहर का T1 है। तो पर जूल इलेक्ट्रिकल एनर्जी कंज्यूम होने में कमरे को कितनी हीट मिलेगी, समझना। सिंक से हीट हम निकालते हैं Q2, उसके लिए हमें कुछ W work करवाना पड़ता है। तो Q1 क्या मिलता है रूम को, तो Q1 जो रूम को मिला उसको मैं क्या लिखूंगा Q2 plus W, ठीक है। Q2 और W में क्या रिलेशन है भाई, बीटा होता है Q2 by W, तो Q2 क्या हो जाएगा beta into W plus W, ये हो जाएगा बीटा प्लस वन W। अब हमारे पास रिलेशन था ईटा बीटा प्लस वन बराबर वन, तो बीटा प्लस वन क्या हो जाएगा one by eta W, one by eta क्या हो जाएगा one minus T two by T one W, ये कितना हो जाएगा T one upon T one minus T two W. अब केवल वैल्यू पुट करनी है बस आपको यहाँ पे, तो वैल्यू क्या आ जाएगी, टी वन कितना है two seventy three plus T one, फिर उसके बाद ये क्या आएगा two seventy three plus T one minus two seventy three plus T two, और डब्ल्यू कितना है, डब्ल्यू तो है वन, तो ये कितना आ गया मेरे पास two seventy three plus T one by T one minus T two. तो ये हो गया मेरा आंसर फर्स्ट। देखो ईटा बीटा के कॉम्बिनेशन पे काफी क्वेश्चन आए हुए हैं, है ना, तो बिल्कुल ही इजी क्वेश्चन था, है ना। अगला आता है हमारे पास लास्ट 57 क्वेश्चन। 57 में आपको बोला है कि आइडियल गैस इंजन जो है वो फ्रीजिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट वर्क कर रहा है। फ्रीजिंग पॉइंट मतलब जीरो डिग्री, बॉइलिंग पॉइंट मतलब हंड्रेड डिग्री ऑफ वाटर का फ्रीजिंग पॉइंट बॉइलिंग पॉइंट। तो इसकी इफिशियंसी बतानी है, बिल्कुल basic formula one minus T two by T one. T two कितना दिया है two seventy three plus zero, और ये दिया है two seventy three plus hundred, तो कितना हो जाएगा ये, ये हो जाएगा three seventy three minus two seventy three upon three seventy three, है ना, तो ये आएगा हंड्रेड बाई थ्री सेवेंटी थ्री। तो अप्रोक्स तीस परसेंट से थोड़ा कम आएगा, तीस परसेंट के आसपास का मेरे पास एक ही ऑप्शन है, है ना। परसेंटेज में कन्वर्ट करना तो सौ से मल्टीप्लाई कर देते हैं अपन, तो अपना आंसर आ जाएगा अप्रोक्स 26.8%। तो ये आपका यहाँ पे 56 7 क्वेश्चन जो है लास्ट क्वेश्चन वो कंप्लीट होता है। तो ओके बच्चों, आई होप आप लोगों ने अपने हीट के सारे डाउट यहाँ समझे होंगे। और पीवाईक्यू जो है, मैं हमेशा ये कहता हूँ कि पीवाईक्यू आपकी जो बेसिक प्रैक्टिस होती है उसको स्ट्रॉन्ग करते हैं, आपको एग्जाम लेवल पे लेके जाते हैं, ना उससे ऊपर ना उसके नीचे। तो पीवाईक्यू जब आपसे हो जाते हैं, अटेम्प्ट अच्छे से होते हैं, तो बिल्कुल अपना कॉन्फिडेंस बनाए रखें। एग्जाम टफ नहीं आने वाला है, एग्जाम बिल्कुल ईजी ही आएगा और जो क्वेश्चन आपने करे हैं वैसे ही क्वेश्चन 2023 में भी आने वाले हैं। तो बच्चों अपना कॉन्फिडेंस बनाए रखें, CLC के यूट्यूब चैनल पर जुड़ते रहें और अपने जो डाउट्स उसको खत्म करते रहें। ओके बच्चों, thank you, all the best.